हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन बहुत सारे वीडियोस आप लोगों को यहाँ पे स्टडी करने के लिए मिल जाएंगे। सो इन सारे वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो ज़रूर उनको डीपली स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस वीडियो में कल के दिन के हिसाब से कौन से इंपॉर्टेंट STOCKS है, सो इस वीडियो को मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड किया है। यस, पहला वाला जो हिस्सा है, पहले जो STOCKS मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ स्टॉक ऐसे हैं जहाँ पे तेज़ी आ सकते हैं एंड कुछ STOCKS ऐसे हैं जहाँ पे आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। सेकंड वाला हिस्सा वो है जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग को देखने को मिले तो इनका रिएक्शन हम लोग को कल देखने को मिलेगा उन STOCKS में, तो उनके ऊपर फोकस रखना है। एंड नंबर थ्री, जिनके नंबर्स हम लोग को कल के दिन देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो ऐसे तीन हिस्सों में ये वीडियो यहाँ पे होने वाला है। तो सबसे पहले कौन से स्टॉक फोकस में यहाँ पे आने वाले हैं जहाँ पे हम लोगों को कुछ STOCKS में तेज़ी और कुछ STOCKS में मंदी देखने को मिलने वाली है, उससे रिलेटेड बात करेंगे। सो दोस्तों, पहला स्टॉक अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे, yes, Ayush food and herbs, ये जो कंपनी है दोस्तों तीस रुपये की कंपनी है। यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कल के दिन के हिसाब से यहाँ पे गिरावट के चांसेस बहुत ज़्यादा है इस कंपनी के, के लिए। सो, इस कंपनी को आप लोग ज़रूर चाहो तो नोट करके रख सकते हो, यहाँ पे गिरावट के बहुत ज़्यादा चांसेस है, इसके ऊपर स्टडी कर सकते हो। मेरा कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है कि यहाँ पे जाके आप लोग कल इंट्राडे करो। मैं इंट्राडे मतलब ज़्यादा बिलीव ही नहीं करता हूँ, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मुझे अच्छा लगता है। सो अगेन कह रहा हूँ यहाँ पे कि कल इस कंपनी में हम लोग कह सकते हैं अच्छी खासी गिरावट के चांसेस बन सकते हैं। सो इसको ज़रूर आप लोग चाहो तो फोकस में रख सकते हो। एक और स्टॉक है दोस्तों जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं गिरावट यहाँ पे आ सकती है, वो मैं बाद में बताऊंगा, बट उसके पहले एक इंपॉर्टेंट स्टॉक जिसका नाम है B to B software technologies, अभी टेक से जुड़ा हुआ है, तो कल के दिन दोस्तों यहाँ पे अच्छी खासी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। ऑलरेडी यहाँ पे कंटिन्यूएशन चालू है, बट येस ये तेज़ी कंटिन्यू यहाँ पे रह सकती है। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं पॉजिटिव रुझान है, तो ज़रूर यहाँ पे कल का दिन भी इस कंपनी के लिए अच्छा साबित हो सकता है। हालांकि आप लोगों को पता है ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं मार्केट का मूड कैसा है, वरना मार्केट का मूड अगर ख़राब हो गया तो समझ सकते हो जो पॉजिटिविटी हम लोग को जहाँ पे देखने को मिल सकती है वो भी नेगेटिव हो सकते हैं। सो, अगर समुंदर शांत रहा, मतलब बाजार नॉर्मल रहा या फिर कंसोलिडेट भी रहा, साइडवेज भी चला, फिर भी कल ये कंपनी आपको अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल जाएगी। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एक और कंपनी CIL securities, बहुत छोटा स्टॉक है, बट येस कल के दिन ये भी कंपनी आपको अच्छी तरीके से भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो, ज़रूर अगर आप चाहो तो इन STOCKS में यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। मैं खुद बोलना चाहूँगा, मेरे कोई पोजीशंस नहीं इन कंपनीज में, बट अलग अलग स्टॉक यहाँ पे मैं स्टडी करते रहता हूँ, उसके हिसाब से कुछ STOCKS मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। कल के दिन के लिए यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ है, इनमें अच्छी खासी तेज़ी बनी रह सकती है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट जो Stock है आप लोग देख सकते हो डायनामिक इंडस्ट्रीज। दोस्तों ये Stock अपर सर्किट में चलते हुए देखने को मिल रहा है। मैं आप लोगों को साफ लिखना चाहूँगा अलर्ट, आज नहीं तो कल ये Stock आप लोगों को धोखा दे सकता है। यहाँ पे लोअर सर्किट भी आ सकता है, संभाल के रहना। बस मैं इतना ही आप लोगों को कह सकता हूँ। अभी आपकी मर्जी, ऑब्वियसली ऐसे Stock में हम लोग रहते नहीं, बट अगर कोई है तो अलर्ट हो जाइए। डिसीजन मेरे हिसाब से मत लीजिए, आपको जो सही लगता है वो कीजिए, बट इतना मैं आप लोगों को कह सकता हूँ कि यहाँ पे आप लोगों ने अलर्ट रहना है। कभी भी यहाँ पे लोअर सर्किट शुरू हो सकता है। इसी Stock की अगर मैं बात करूँ एक साल का रिटर्न, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं एक साल के रिटर्न की ओर क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ पे डेटा चेंज हो जाएगा। एक साल का रिटर्न देखिए इसका कितना है, 129% के रिटर्न। सो दोस्तों यहाँ पे मैं, मुझे ऐसा लगता है कल के दिन से ही यहाँ पे लोअर सर्किट भी यहाँ पे आ सकता है, बस संभल के रहना। मैं अगेन कह रहा हूँ यहाँ पे कोई पोजीशन लेने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, बस इन कंपनीज की ओर आप लोग ज़रूर फोकस यहाँ पे बनाए रख सकते हो। तो ये भी Stock कल नहीं तो आज नहीं तो कल नहीं तो परसों ये गिरने के ही चांसेस में है। सो बस मतलब कह सकते हैं एक बबल वाला ये Stock है, तो संभल के रहना। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सोलार से रिलेटेड ये कंपनी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है एंड ये कंपनी लोअर सर्किट में चल रही है, बट कल के दिन लोअर सर्किट शायद से यहाँ पे अपर सर्किट में तब्दील भी हो सकता है। सो चाहो तो स्टडी करने के लिए सारी चीज़ें सामने रख के इनको स्टडी कर सकते हो। तो कल यहाँ पे भाग सकते हैं ये Stock, तो ज़रूर इसको फोकस में रख लेना। देन मंगलम सीमेंट, यहाँ पे कल के दिन की बात करें तो यहाँ पे अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पे आ सकती है, ज़रूर इसके ऊपर फोकस यहाँ पे रख लेना। तो कुछ STOCKS मैंने आपको बताया जिसमें से दो STOCKS है जो कि कल के दिन के हिसाब से गिर सकते हैं। जो फर्स्ट वाला था एंड बाद में जो डायनामिक इंडस्ट्रीज की बात की वहाँ पे गिरावट के चांसेस है। बाकी Stock में अच्छी खासी तेज़ी कल के दिन के यहाँ पे हिसाब से वहाँ पे आ सकती है। कोई भी इंट्राडे का मैं कॉल नहीं दे रहा हूँ, बट ज़रूर अगर आप चाहो तो इन अलग अलग STOCKS को यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। अभी हम लोग फोकस करने वाले हैं उन STOCKS के ऊपर जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है एंड उनमें हम लोग को कोई न्यूज़ देखने को मिले, तो कल के दिन के हिसाब से इन STOCKS के ऊपर भी नज़र होनी चाहिए। सो वो कौन से Stock है, तो सबसे पहला आप लोगों का जो फोकस बनाए होना चाहिए तो वो होना चाहिए यहाँ पे HDFC bank के ऊपर। आप सभी लोगों को पता है सैटरडे के दिन इनके नंबर्स आए हैं एंड अगर मैं बात करूँ, अगेन मैं कह रहा हूँ कि ये कंपनी मेरे पास भी है, बट स्टिल जो HDFC bank के नंबर होने चाहिए उस लेवल पे अभी तक देखने को यहाँ पे नहीं मिले हैं। नंबर कैसे भी रहे हमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, क्योंकि बैंक्स को, इस बैंक को तो कुछ होगा नहीं। बट एनपीएस की बात करें, प्रोविजनिंग की बात करें, रिटेल बैंकिंग की बात करें, ये तीन डेटा इतने भी खास यहाँ पे नहीं आए हैं। सो ये भी एक कह सकते हैं कि थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। तो देख लेते हैं कल HDFC bank बाजार को नंबर कैसे लगते हैं, वो भी देखना इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी यहाँ पे बताया जा रहा है स्ट्रीट एस्टिमेट को मीट नहीं कर पा रहा है, बट स्टिल बाजार कभी-कभी अलग रिएक्शन भी दे देता है। तो कल के दिन HDFC bank आपके फोकस में होना चाहिए। Then IRCTC, so IRCTC आप सभी लोगों को पता है ऑलरेडी ज़बरदस्त रफ्तार यहाँ पे पकड़ चुका है। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं सर कि यहाँ पे क्या हम लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। देखिए प्रॉफिट बुक ये आप, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मतलब क्या आपका टारगेट अचीव हो गया तो आप लोग कर सकते हो। जो लंबा खेलना चाहता है वो लंबा भी यहाँ पे खेल सकता है, ऐसी कोई बात नहीं। देखिए तेज़ी हो गई तो यहाँ पे गिरावट भी कभी ना कभी होगी ही, ये ऐसा कभी नहीं होगा कि Stock 10 20 25% भाग रहा है एंड Stock नीचे ही नहीं आए, ऐसा कभी भी नहीं होता है, वो नीचे आएगा ही आएगा। सो कंपनी खराब नहीं है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छी है कंपनी यहाँ पे, तो ये वैल्यूएशन के हिसाब से अप्स एंड डाउन चलते रहेंगे, बट लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी बहुत बढ़िया है, तो इसके ऊपर भी फोकस बनाए रखना चाहिए। Then happiest mind, आप सब लोगों को पता है ASM list, अभी आप लोगों ने वीडियो भी देखा होगा, कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल इसके ऊपर भी आप लोग चाहो तो फोकस रख सकते हो। ऑलरेडी बहुत ही कमाल के रिटर्न्स दे चुका है, 300% के रिटर्न्स 10-10 20-20 साल में नहीं बनते, उसने यहाँ पे एक साल के अंदर ही 300% के रिटर्न। सो डेफिनेटली बहुत ही कमाल की ये कंपनी है, तो इसके ऊपर भी फोकस रखना है। टाटा पावर, दो न्यूज़ हम लोगों ने देख लिए थे, एक ब्रोकिंग एजेंसी अगर हम लोग बात करें, इन्होंने इनको यहाँ पे डाउनग्रेड किया था, 101 तक आ सकता है ऐसा यहाँ पे बोला है। एंड दूसरी न्यूज़ हम लोगों ने देख ली, इन्होंने इलेक्ट्रिक व्हीकल के हिसाब से एचपीसीएल के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप की है। एचपीसीएल के जितने भी यहाँ पे अभी जो पेट्रोल पंप्स रहेंगे वहाँ पे आप लोगों को टाटा पावर के चार्जिंग स्लॉट्स भी देखने को मिल जाएंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए। सो टाटा पावर भी आप लोगों के रडार के ऊपर यहाँ पे इस न्यूज़ के चलते होना चाहिए। Then Reliance industry के ऊपर फोकस रहना चाहिए, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे जस्ट डायल को यहाँ पे रिलायंस ने खरीद लिया है, कल के ही दिन हम लोगों ने न्यूज़ देख ली है। सो जस्ट डायल के और भी आप लोगों का फोकस बने रहना चाहिए। जस्ट डायल देखा जाए तो इतना फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है, बट यस इनके पास डेटा बहुत है जो कि रिलायंस इंडस्ट्री को हेल्प कर सकता है। सो इन दोनों STOCKS के ऊपर आप लोगों का फोकस बने रहना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कुछ RESULT वाले Stock, कल के दिन के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट STOCKS है, तो एसीसी लिमिटेड इस कंपनी के और आपका फोकस रहना चाहिए। Then Alok industry, Reliance industry के पास इसके बहुत अच्छे खासे शेयर्स है, इसके ऊपर फोकस रखिए। एचसीएल टेक्नोलॉजी की ओर आपका फोकस रहना चाहिए, टेक से जुड़ी हुई एक कंपनी है। Then HDFC life, life insurance थोड़ा सा सेक्टर लो चल रहा है तो HDFC लाइफ की ओर फोकस यहाँ पे रहना चाहिए, निफ्टी 50 वाला ही कंपनी है। Then अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो नाम India, Nippon life India asset management, कल ये भी कंपनी अपने नंबर दिखाने वाले, इसी का कॉम्पिटिटर HDFC AMC अच्छे नंबर दिखा चुका है। सो नाम इंडिया भी अच्छे नंबर दिखाएगा कि नहीं, ये कल हम लोग को यहाँ पे पता चलने वाला है। सो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट STOCKS है जो कि स्टडी करने के लिए मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखे हुए। तीन हिस्सों में ये वीडियो डिवाइड किया गया था। फर्स्ट हिस्से में जैसे मैंने कहा कि कौन से Stock भाग सकते, गिर सकते, ये मैंने बताया। सेकंड वाले ऑलरेडी न्यूज़ के चलते जो रिएक्शन कल देने वाले वो हम लोग को देखना है। एंड थर्ड RESULT जिनके आने हैं, ये सारे STOCKS कल आप लोगों ने यहाँ पे फोकस में यहाँ पे रखने हैं। वीडियो को क्लोज करने से पहले अगेन कह रहा हूँ, इसको एज अ रिकमेंडेशन मत पकड़ लेना कि चलो कल जाके यहाँ पे जो Stock बताए बाय कर लेता हूँ या फिर शॉर्ट कर लेता हूँ। मैं मतलब कहना चाहूँगा ये सिर्फ आप लोगों को एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड ये कुछ STOCKS मैं आप लोगों को सीखने के लिए यहाँ पे बताते रहता हूँ। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।